हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। मेरा ये channel intermediate mathematics JEE Main, TGT and PGT के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, तो आप बने रहिए मेरे चैनल पे। पिछले वीडियो में बताए थे विकर्ण आव्यूह, ऊपरी त्रिभुजीय आव्यूह और निम्न त्रिभुजीय आव्यूह। ऐसे तीनों आव्यूह का सारणिक निकालें तो इन तीनों के लिए मुख्य विकर्ण जो प्रिंसिपल डायगोनल होता है, इसके अवयवों का केवल गुणा कर देने पर इन तीनों तरह के आव्यूहों का सारणिक आ जाता है। और जो इकाई आव्यूह होता है, तत्समक आव्यूह भी बोलते हैं, इसका सारणिक वन होता है, आइडेंटिटी का सारणिक वन। और इसमें अब बता रहे हैं आपको उप आव्यूह सब मैट्रिक्स क्या होता है। जैसे कोई थ्री आर्डर का मैट्रिक्स दिया हुआ है, one two four zero nine six three seven two. Sub matrix क्या होता है? कुछ पंक्तियों या कुछ स्तंभों या कुछ पंक्तियों और कुछ स्तंभों दोनों को छोड़ देने पर शेष जो अवयव होते हैं उनसे बने आव्यूह को उप आव्यूह मतलब सब मैट्रिक्स बोलते हैं। जैसे इस one two four first row को छोड़ दें तो शेष zero nine six three seven two इस मैट्रिक्स ए का सब मैट्रिक्स है। ऐसे ही इन दोनों कॉलम को छोड़ दें तो फोर सिक्स टू इस मैट्रिक्स ए का सब मैट्रिक्स है। या इस रो और इस कॉलम को छोड़ दें तो जीरो सिक्स थ्री टू ये इस ए का सब मैट्रिक्स है। इस तरह सब मैट्रिक्स ज्ञात करते हैं। और नेक्स्ट है माइनर, उपसारणिक। उपसारणिक माइनर इसको बोलते हैं। ये क्या होता है? कोई स्क्वायर मैट्रिक्स के किसी भी एलिमेंट के रिस्पेक्ट में उसका पूरा रो और उसका पूरा कॉलम यदि छोड़ दें तो शेष जो बचेगा स्क्वायर मैट्रिक्स ही बचेगा और उसी का डिटर्मिनेंट उपसारणिक होता है, माइनर होता है। तो देखिए कैसे माइनर ज्ञात करते हैं।
जैसे two four six three zero nine one three two, ये कोई मैट्रिक्स है। चलिए नाइन के रिस्पेक्ट में माइनर क्या होगा, तो इसके लिए ये पूरा कॉलम और नाइन वाला रो छोड़ देने पर शेष टू फोर वन थ्री, ये तो टू फोर वन थ्री ये सब मैट्रिक्स हुआ, इसी का डिटर्मिनेंट यदि टू फोर वन थ्री का डिटर्मिनेंट ज्ञात करें तो इसी को माइनर बोलते हैं, इसे यम से डिनोट करते हैं। और इस उपसारणिक मीन्स माइनर के बाद हम जानेंगे सहगुणनखंड कोफैक्टर। इसको आईवी और जेवा इस तरह आईवी पंक्ति और जेवा स्तंभ होता है, इसलिए इसको पूरी तरह एम आई जे से प्रदर्शित कर देते हैं। एम आई जे ये माइनर हो जाता है। अब ये उपसारणिक हो गया। इसके बाद आप देखिए सह गुणनखंड को फैक्टर बोलते हैं इसे। कोफैक्टर का फार्मूला होता है, इसको सी आई जे या ए आई जे भी कह सकते हैं, इसको डिनोट करते हैं कोफैक्टर सी से सी आई जे अथवा ए आई जे भी बोलते हैं इसको। ये क्या होता है, माइनस वन पावर आई और जे है, जैसे रो प्लस कॉलम, इसी तरह आई प्लस जे ये हो गया, और यम आई जे ये हो गया C I J. Means cofactor क्या होता है, वो डिटर्मिनेंट सॉरी डिटर्मिनेंट ही आता है, लेकिन वो डिटर्मिनेंट कैसे है, वो एलिमेंट का प्लेस कैसा है, पॉजिटिव अथवा निगेटिव, उसके अनुसार उसका जो साइन है, चिन्ह, उसके साथ जब माइनर को रखते हैं तो ये आता है सहगुणनखंड। नेक्स्ट देखिए, एक इंपॉर्टेंट थियरम बता रहे हैं। यदि एक एक वर्गावयव है तो एक ही किसी पंक्ति अथवा किसी स्तंभ के अवयवों तथा उनके संगत गुणनखंडों सहगुणनखंडों के गुणनफलों का योगफल आवयव ए के सारणिक के मान के बराबर होता है। जहां ये एन क्रम का वर्ग आवयव है तो ऐसे दे रहा है summation over J equal one to N A I J और सी आई जे का गुणा करेंगे समेशन ओवर माने सारे एलिमेंट से आई जे इक्वल वन से लेके एन तक एन आर्डर का है तो डिटर्मिनेंट आता है, चाहे I equal one to N करेंगे तब भी डिटर्मिनेंट आता है। क्या ये कह रहा है ये थियरम? जैसे ए कोई मैट्रिक्स है, चलिए हम थ्री आर्डर का आपको एग्जांपल दे रहे हैं, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. A कोई थ्री आर्डर का मैट्रिक्स है, तो इसका डिटर्मिनेंट कैसे ज्ञात करते हैं? डिटर्मिनेंट के लिए चलिए फर्स्ट रो के रिस्पेक्ट में डिटर्मिनेंट ज्ञात कर रहे हैं, तो ऐसे लिखते हैं ए वन वन और ब्रैकेट में लिखते हैं A two two A three three, इसका ऐसे गुणा करते हैं, फिर ऐसे माइनस लिखते हैं, फिर A three two A two three और ऐसे ब्रैकेट क्लोज करते हैं। फिर ये प्लेस माइनस का है तो हम ऐसे माइनस ए वन टू लिखते हैं और फिर ब्रैकेट में A two one A three three minus A three one A two three, फिर प्लस का यह स्थान है ए वन थ्री और फिर A two one A three two minus A three one A two two, ऐसे हम डिटर्मिनेंट ज्ञात करते हैं इस तरह। तो ये है क्या? अभी हम माइनर और कोफैक्टर पढ़े हैं, तो देखिए माइनर और कोफैक्टर क्या पढ़े हैं हम। ये डिटर्मिनेंट ए इक्वल ए ए वन वन है, ये है क्या? यहां से पूरे ब्रैकेट में ए टू टू मीन्स इसकी बात कर रहे हैं। चलिए ए वन वन के रिस्पेक्ट में कि ये क्या है, A two two, A three three, A three two, A three three, A two three. A one one के रिस्पेक्ट में ये सब मैट्रिक्स बनेगा, इससे डिटर्मिनेंट ज्ञात करेंगे तो माइनर बनेगा, और यदि चिन्ह के साथ हम लिख रहे हो तो यही तो है कोफैक्टर। यहां देखिए चिन्ह के साथ लिखे हैं, माइनस का प्लेस है तो, तो इसको हम लिख सकते हैं सी वन वन, फिर प्लस ए वन टू आगे लिखा गया, प्लस कह रहे हैं इसको, ये माइनस चिन्ह इसके साथ लिख रहे हैं, ये कौन सा है तो A two one A three three, A three one, A two three, A one two के रिस्पेक्ट में ये चारों लिखे हैं, तो इसलिए यहाँ इसको हम सी वन टू लिख सकते हैं, क्योंकि वन टू के रिस्पेक्ट में लिख रहे हैं तो ये वन टू का ये चारों से जो ब्रैकेट में आ रहा है ये मान इस माइनस चिन्ह सहित यही है cofactor one A one two का। सेम इसी तरह ए वन थ्री है तो ये A two one, A three two, A three one, A two two, ये चारों ए वन थ्री के लिए एक cofactor C one three. Means इस समेशन ओवर से क्या समझ रहे हैं, ये तो थ्री आर्डर का है, सेम ऐसे ही एन आर्डर का हो तो ये डिटर्मिनेंट ज्ञात करने के लिए हम बताए थे, जैसे थ्री आर्डर का है तो कितने तरीके से आप डिटर्मिनेंट ज्ञात कर सकते हैं, जैसे फर्स्ट रो के रिस्पेक्ट में किए हैं, सेकेंड के, थर्ड के, इसी तरह फर्स्ट कॉलम से, सेकेंड कॉलम से और थर्ड कॉलम से, मीन्स एक दो तीन चार पाँच छह, छह प्रकार से इस डिटर्मिनेंट को हम ज्ञात कर सकते हैं यदि थ्री आर्डर का है तो। इसी तरह एन में ये पूरा समेशन ओवर से दे रहा है कि सारे ये डिटर्मिनेंट ही होते हैं। मीन्स आपको जानना क्या है इस थियरम में कि ए के किसी पंक्ति को या किसी स्तंभ को ले लीजिए और जो स्तंभ ले रहे हैं या जो पंक्ति ले रहे हैं उसी एलिमेंट के संगत करस्पॉन्डिंग जो एलिमेंट, एलिमेंट है, ए सहगुणनखंड जो कोफैक्टर है, करस्पॉन्डिंग कोफैक्टर, उन्हीं से गुणा करके और योगफल कर दें तो क्या आता है, तो करा डिटर्मिनेंट आता है। इसको और कितने प्रकार से आप लिख सकते हैं, तो जैसे यहाँ फर्स्ट रो से लिखे हैं, ये हो गया A two one, A two two, A two three, ये सेकेंड रो का एलिमेंट हो गया। इसमें यदि C two, C two one, C two two, C two three का गुणा कर दें तो ये भी डिटर्मिनेंट आ रहा है। यदि थर्ड रो से A three one, A three two, A three three, तो C three one, C three two, C three three, ऐसे ये डिटर्मिनेंट आ जाता है। इसी तरह एक और लिख दे रहे हैं, ये सारे मतलब समेशन ओवर कौन चेंज हो रहा है, केवल जे चेंज हो रहा है, आई चेंज नहीं हो रहा है। मीन्स ये रो के रिस्पेक्ट में सारे तरह के Determinants और ये कॉलम के रिस्पेक्ट में ऐसे जब निकालते हैं डिटर्मिनेंट तो इस तरह आई चेंज हो रहा है, वेरिएबल है, जे कांस्टेंट है। तो चलिए इसको भी लिख दे रहे हैं। जैसे आप इसको ऊपर से नीचे जब लिखते हैं A one one, A two one A three one. ये फ़र्स्ट कॉलम है A one one A two one A three one. तो इसमें C one one C two one C three one इस तरह को फैक्टर का गुणा होता है, तब भी ये डिटर्मिनेंट ही आता है। इसी तरह नेक्स्ट दोनों आप खुद इसको लिख लेंगे। ये हो गया थियरम कि किसी पंक्ति अथवा किसी स्तंभ के अवयव तथा उनके संगत सहगुणनखंडों का गुणनफल का योगफल करें तो डिटर्मिनेंट ही आता है। नेक्स्ट थियरम है, यदि एक वर्ग आव्यूह है तो एक ही किसी पंक्ति अथवा किसी स्तंभ के अवयवों तथा किसी दूसरी पंक्ति अथवा दूसरे स्तंभ के संगत अवयवों के सहगुणनखंडों के गुणनफलों का योगफल शून्य होता है। ए जहाँ यन क्रम का वर्ग आव्यूह है, summation over j equal one to n A I j C K J equal भी ज़ीरो होगा, या summation over I equal one to n A I j C I K equal भी ज़ीरो होता है। इसको और समझ लीजिए डिटेल में। J equal one to n means इसका जो पंक्ति वाला है ये तो चेंज में है, लेकिन जे जो स्तंभ का स्थान है आई से एन, माने सारे पंक्ति की बात हो रही है। किसी पंक्ति को फिक्स कर लिए और वो जे जो स्तंभ वाला है स्थान वह वन से लेके और यन तक है, माने किसी भी पंक्ति, सारे पंक्ति की बात हो रही है, पूरे एलिमेंट की। और ये जो आई है और के है ये क्या है, आईवी पंक्ति से केवे पंक्ति के सहगुणन खंड का गुणा कर रहे हैं। ध्यान दीजिए, आईवी पंक्ति और केवा पंक्ति का सहगुणन खंड क्या है, जैसे पहले पंक्ति के एलिमेंट में किसी दूसरे पंक्ति के जो एलिमेंट है उनके सहगुणन खंडों का यदि गुणा कर दें तो ज़ीरो आ रहा है। ऐसे ही सेम सेम करेंगे तो अभी पढ़े थे थियरम में कि वो तो डिटर्मिनेंट आता है, पहली पंक्ति भी है और उसी पहली पंक्ति के सारे एलिमेंट के सहगुणन खंड भी हैं, कोफैक्टर, तो डिटर्मिनेंट आता है। लेकिन आपने पहली पंक्ति लिया और दूसरा पंक्ति या तीसरा या चौथा या पांचवा, मतलब किसी अन्य पंक्ति के एलिमेंट्स के सहगुणन खंड का यदि गुणा कर दें तो ये ज़ीरो आ रहा। ऐसी एक कॉलम की बात है, I equal one to n, I मतलब ये जो पंक्ति वाला स्थान है वन से लेके एन तक, माने किसी सारे कॉलम की बात हो रही है। और जे और के क्या है, मतलब किसी कॉलम में जेमा कॉलम है, केमा कॉलम, जेवे कॉलम के एलिमेंट्स में केवे कॉलम के एलिमेंट्स के कोफैक्टर का यदि गुणा कर रहे हैं तो ज़ीरो आ रहा है। तो इसको भी आप पढ़े थे, जेवे कॉलम में यदि जेवे कॉलम के ही कोफैक्टर का गुणा करते हैं, ये जेमा कॉलम है और इसी के कोफैक्टर का गुणा करते हैं तब तो डिटर्मिनेंट आता है, लेकिन कॉलम जेमा है और केमा कॉलम के कोफैक्टर का इसमें गुणा कर दिए इस एलिमेंट में तो ये ज़ीरो आ रहा है। तो चलिए इसको थ्री आर्डर में बहुत ही इजीली हम बता रहे हैं इसको, इस थ्योरम को प्रूफ कर रहे हैं। ए कोई थ्री आर्डर का है matrix A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ये कोई मैट्रिक्स है। और चलिए इसका यूज कर रहे हैं पहले वाले का पंक्ति के रिस्पेक्ट में, तो हम पहले पंक्ति के एलिमेंट्स ले रहे हैं A one one, A one two और ए वन थ्री ले लिए। ए वन वन में क्या लिखना है और फिर ए वन टू में क्या लिखना है और फिर ए वन थ्री में, यही कह रहा है कि A one one, A one two, A one three सारे एलिमेंट्स ले लिए फर्स्ट रो का। और चलिए हम सेकेंड रो, सेकेंड रो के कोफैक्टर लिख रहे हैं, तो कुछ और थोड़ा डिटेल में इसको जान लीजिए। पहले हम कोफैक्टर से ही डिनोट कर रहे हैं, फिर इसका वैल्यू लिखेंगे। तो ए वन वन लेकिन कोफैक्टर लिख रहे हैं सी टू वन का, ए वन टू और कोफैक्टर में सी टू टू, और यहाँ ए वन थ्री ले रहे हैं और कोफैक्टर सी टू थ्री का। माने एलिमेंट तो फर्स्ट रो से है और कोफैक्टर इस सेकेंड रो से है। इस तरह यदि गुणा करेंगे तो जीरो ही आएगा। तो चलिए इसको प्रूफ कर रहे हैं हम। A one one C two one कैसे ज्ञात करेंगे, ये प्लेस कौन सा है, माइनस का, तो माइनस का प्लेस है तो पहले तो यहाँ माइनस लिख दें और फिर कोफैक्टर कैसे लिखते हैं, ए टू वन के लिए ए ऐसे डिटर्मिनेंट ज्ञात कर देते हैं, मीन्स ए वन टू और ए थ्री थ्री माइनस इन चारों, इन दोनों का करेंगे A three two A one three, फिर ए वन टू ये उतार लिए यहाँ से और कोफैक्टर सी टू टू का, तो ए टू टू का ही कोफैक्टर सी टू टू से होगा इसी के रिस्पेक्ट में, तो ये स्थान प्लस का है तो ब्रैकेट में इसके लिए लिखेंगे ए वन वन और A three three माइनस ये दोनों लिखेंगे A three one A one three और फिर bracket A close plus A one three C two three तो सी टू थ्री इस ए टू थ्री का ही ये कोफैक्टर होगा तो ये प्लेस माइनस का है तो यहाँ माइनस लिख लें और ब्रैकेट में इसके लिए ब्रैकेट में ये चारों एलिमेंट आएँगे। पहले इस प्रिंसिपल डायगोनल का करते हैं A one one A three two minus A three one A one two हो गया। इस तरह अब ब्रैकेट सब खोल दें और ये क्लियर हो जाएगा कि ये ज़ीरो ही आ रहा है। तो देखिए minus A one one A one two A three three इसका इसमें करेंगे तो A one one A three two A one three plus A one two A one one A three three minus A one two A three one A one three minus A one three A one one A three two और minus minus plus A one three A three one A one two. इस तरह देखिए A one one A one two A three three A A one one A one two और ए थ्री थ्री यहाँ है, ए माइनस है और ये प्लस है, ये कैंसिल हो गया। और ये प्लस माइनस निश्चित रूप से देखिए यहाँ है, ये इससे इस माइनस से ये प्लस कैंसिल हो गया और शेष इससे ये कैंसिल हो गया और ये आ रहा है ज़ीरो। इसी तरह अब आप क्लियर हो गए होंगे कि जैसे फ़र्स्ट रो लिए सेकंड का या थर्ड का कोफैक्टर, फ़र्स्ट कॉलम लेके सेकंड का या थर्ड का कोफैक्टर या थर्ड कॉलम ले रहे हैं तो फ़र्स्ट या सेकंड का कोफैक्टर से गुणा करेंगे तो ये थियरम कह रहा है कि वो ज़ीरो आ जाएगा। और यदि सेम सेम है जो आप कॉलम ले रहे हैं उसी का कोफैक्टर ले रहे हैं, जो रो ले रहे हैं उसी का कोफैक्टर, और वैसा गुणा करके यदि योगफल करते हैं तो डिटर्मिनेंट आता है। तो ये दोनों बातें इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। नेक्स्ट, वर्ग आव्यूह का सहखंडज, adjoint of a square matrix. इसके लिए एडजॉइंट ऑफ़ ए इक्वल होता है cofactor C I J मैट्रिक्स का ट्रांसपोज या डैश ऐसे ऐसे डिनोट कर देते हैं। मीन्स कैसे इसको ज्ञात करते हैं, तरीका क्या है? जैसे कोई ए मैट्रिक्स है, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, तो इसके को फैक्टर होते हैं ऐसे C one one, C one two, C one three, C two one, C two two, C two three, C three one, C three two, C three three. इन एलिमेंट्स के एक को फैक्टर हो गए। और अब एडज्वाइंट की बात हो रही है तो एडज्वाइंट क्या होता है, ये जो को फैक्टर आ रहा है इसी का डैश मीन्स ट्रांसपोज कर देना है। ये जो सारे रो हैं कॉलम में आ जाएँगे, मीन्स कॉलम रो में चले जाएँगे। C one one, C one two, C one three, C two one, C two two, C two three और C three one, C three two, C three three, ऐसे एडज्वाइंट आ जाता है। नेक्स्ट, ये थियरम है, यदि ए एन क्रम का वर्ग आव्यूह है तो ए इंटू एडज्वाइंट ए या एडज्वाइंट ए इंटू ए, मतलब कम्यूटेटिव स्थिति में दोनों स्थिति से determinant A into I N identity matrix इस तरह आता है। ये थियरम है, तो इसको चलिए प्रूफ कर रहे हैं। ए कोई मैट्रिक्स है एन आर्डर का, A one one, A one two, dot dot A one N, A two one, A two two, A two N, dot dot A N one, A N two और इस तरह A N N, N square elements इसमें हैं और ये एन आर्डर का कोई मैट्रिक्स है। एडज्वाइंट कैसे ज्ञात करते हैं, तो सबसे पहले कोफैक्टर ज्ञात करते हैं एलिमेंट्स के और उसका फिर डैश कर देते हैं तो एडज्वाइंट आ जाता है। मीन्स एडज्वाइंट के लिए, एडज्वाइंट ए के लिए हम चलिए डायरेक्ट लिख दे रहे हैं। कोफैक्टर इनके क्या क्या होंगे, कोफैक्टर होगा C one one, C one two, ऐसे अब डैश भी कर दे रहे हैं इनका, ऐसे होगा C one one C one two, लेकिन डैश करेंगे तो इस तरह हो जाएगा C one one C one two और dot dot C one N, इस तरह C two one C two two, ये हो जाएगा सी टू एन और ये C N one C N two और ये dot dot C N N. ये कोफैक्टरों का डैश हो गया, ट्रांसपोज, जिससे एडज्वाइंट आ गया। तो इस थियरम में क्या कह रहा है, यदि इस ए में एडज्वाइंट ए का गुणा करें तो determinant A into I N आ जाएगा, आइडेंटिटी आ जाएगा डिटर्मिनेंट ए के साथ। कैसे गुणा करते हैं तो देख लीजिए, ए में एडज्वाइंट ए का गुणा करें तो गुणा कैसे करते हैं, इस कॉलम को उठाते हैं और इस फर्स्ट रो पे रख देते हैं। तो चलिए रख रहे हैं, इसको ऐसे रखेंगे तो फर्स्ट एलिमेंट क्या बनेगा, A one one C one one plus A one two C one two plus dot dot A one one A one N C one N. ऐसे फर्स्ट कॉलम को फर्स्ट रो पर रख दिए और गुणा करने का यही तरीका भी है, तो एक एलिमेंट बना, कौन सा, ए वन वन तैयार हो गया, पहली पंक्ति और पहले स्तंभ का एक अवयव। इसी तरह चलिए इसको इस पे रख रहे हैं, फर्स्ट कॉलम को इस सेकंड पे रख रहे हैं, तो क्या आ रहा है, A two one C one one A two two C one two dot dot A two N और सी टू एन। बस आपको ये दिखाना था हमें कि क्या स्थिति बन रही है। तो अभी दो थियरम लगातार पढ़े हैं आप कि जैसे A one one, A one two, A one N, C one one, C one two, C one N, जो एलिमेंट है करस्पॉन्डिंग को फैक्टर भी वही है, तो ये डिटर्मिनेंट आता है, मीन्स ये डिटर्मिनेंट आ गया। और element A two one, A two two, ए टू एन, ये एलिमेंट तो सेकेंड रो के हैं, और C one one C one two इस तरह ये कॉलम दूसरे हैं, इसे को फैक्टर दूसरे रो से है, दूसरे एलिमेंट दूसरे से है और कॉलम ये दूसरा है। यही कॉलम ये ऐसे जाके ये रो ही है, क्योंकि जब आप सी आई जे होता है इसी का डैश करते हैं तब एडजॉइंट बनता है। केवल जो ये कॉलम है पहले क्या था, रो ही था, मीन्स ऐसे जब गुणा कर रहा है तो करस्पॉन्डिंग रो ही बन रहा है, मीन्स एलिमेंट दूसरे रो से हैं और ये जो को फैक्टर है दूसरे रो से हैं, तो निश्चित रूप से क्या बनेगा, जीरो बनेगा। मीन्स ओवरऑल सब क्लियर हो गया कि पहले से पहला को गुणा करेंगे तो डिटर्मिनेंट आएगा, लेकिन इस सेकेंड रो में फर्स्ट कॉलम से कर रहे हैं तो जीरो आ रहा है, ऐसे ही इसमें डॉट डॉट ये भी आ जाएगा जीरो। इस सेकेंड से फर्स्ट में करेंगे तब भी जीरो आएगा, सेकेंड से इस सेकेंड कॉलम में कर रहे हैं तब तो डिटर्मिनेंट आएगा, लेकिन फिर सेकेंड से थर्ड में करेंगे तो जीरो आएगा, ऐसे ही डॉट डॉट सारे जीरो आ जाएँगे। फिर यदि थर्ड कॉलम लिए रहे आप तो थर्ड कॉलम से फर्स्ट रो में कर रहे हैं तो जीरो आएगा। मीन्स जो पीछे अभी दो थियरम्स पढ़े हैं उन्हीं का यूज कर रहे हैं, थर्ड रो थर्ड ये उठा रहे हैं और फर्स्ट पे रख रहे हैं तो जीरो जीरो और ये डिटर्मिनेंट आएगा और इस तरह सारे जीरो हो जाएँगे। मीन्स ये ऐसे जीरो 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 और ये डॉट डॉट लास्ट में जब आप ये लास्ट वाले कॉलम को उठाएँगे, माने सी आई जे का तो डैश है, सी आई जे के लिए ये रो ही था, इसको इसमें गुणा करते हैं, गुणा का ये नियम होता है, तो इस तरह लास्ट में भी ये डिटर्मिनेंट आ रहा है। मीन्स यदि डिटर्मिनेंट सारे प्रिंसिपल डायगोनल में आ रहा है तो सारे प्रिंसिपल डायगोनल में यदि आ रहा है तो कॉमन हो जाएगा, तो डिटर्मिनेंट ये कॉमन हो गया, सारे रो से डिटर्मिनेंट कॉमन हो रहा है। तो देखिए यदि डिटर्मिनेंट हो तो रो से अलग कॉमन होता है और कॉलम से अलग, लेकिन यदि ये मैट्रिक्स है तो कॉलम लेने का मतलब सारे एलिमेंट में यदि कॉमन हो रहा है तो ये कॉमन ले पाएँगे, अन्यथा कॉमन नहीं ले सकते। मीन्स पूरे मैट्रिक्स से कॉमन क्या हो रहा है, डिटर्मिनेंट ए। तो पूरे मैट्रिक्स से डिटर्मिनेंट ए कॉमन हो गया तो वन जीरो जीरो ये जीरो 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 ये वन ऐसे इस तरह जीरो जीरो वन और लास्ट में ज़ीरो ज़ीरो ये वन आ जाता है। ये क्या है? यन आर्डर का आइडेंटिटी है और ये आ गया डिटर्मिनेंट ए और ये यन आर्डर का मैट्रिक्स है, ये आइडेंटिटी इकाई आव्यूह। मीन्स ये थियरम प्रूफ हो गया कि ए में एडजॉइंट ए का, आप चाहें तो एडजॉइंट ए में ए का भी करके देख सकते हैं, ए का डिटर्मिनेंट इनटू आइडेंटिटी उसी आर्डर का ये आता है। इससे ये भी प्रूफ कर सकते हैं। कोरोलरी इसका देख लीजिए, उपप्रमेय। यदि determinant A not equal zero हो, ऐसी कंडीशन हो, तो डिटर्मिनेंट ए का यहाँ गुणा ये डिवाइड भी कर सकते हैं, भाग दे सकते हैं। Means A into adjoint A upon determinant A, या एडजॉइंट ए में ए का गुणा कर रहे हैं तो डिटर्मिनेंट ए, इन दोनों स्थिति में आइडेंटिटी आती है। I N equal इससे इसमें या इसमें डिवाइड करते हैं तो A into adjoint A adjoint A into A upon determinant A equal identity आती है। नेक्स्ट, अव्युत्क्रमणीय आव्यूह सिंगुलर मैट्रिक्स किसे बोलते हैं? जब डिटर्मिनेंट ए इक्वल ज़ीरो हो तो अव्युत्क्रमणीय, इसका व्युत्क्रम नहीं किया जा सकता। और व्युत्क्रमणीय आव्यूह क्या होता है? तो जब किसी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट not equal zero हो तो ये नॉन सिंगुलर होता है, इसका व्युत्क्रम किया जा सकता है। और ये दो कथन है, यदि ए तथा बी दोनों एक ही कोटि के व्युत्क्रमणीय आव्यूह हों तो ए बी तथा बी ए भी उसी कोटि के व्युत्क्रमणीय आव्यूह होते हैं। मीन्स जैसे ए थ्री आर्डर का व्युत्क्रमणीय है, means determinant A not equal zero, determinant B not equal zero, तो ये कह रहा है कि ए बी या बी ए भी not equal zero होता है। ए बी का डिटर्मिनेंट या बी ए का डिटर्मिनेंट भी not equal zero होता है, मीन्स व्युत्क्रमणीय होता है। और दूसरा कथन है, आव्यूहों के गुणनफल का सारणिक उनके क्रमशः सारणिकों के गुणनफल के समान होता है। मीन्स ए कोई एन आर्डर का डिटर्मिनेंट ये मैट्रिक्स है और बी भी कोई एन आर्डर का मैट्रिक्स है, तो कह रहा है इनके गुणनफल का डिटर्मिनेंट उनके क्रमशः डिटर्मिनेंट का सारणिकों के गुणनफल के समान होता है। अलग अलग डिटर्मिनेंट करके गुणा करें या दोनों मैट्रिक्स का गुणा करके डिटर्मिनेंट करें, ये इक्वल ही होता है। तो ये दोनों चीजें आगे क्वेश्चन में हम प्रूफ कर देंगे। नेक्स्ट कुछ फार्मूला है, यदि ए एन क्रम का व्युत्क्रमणीय वर्ग आव्यूह है तो एडज्वाइंट ए का determinant determinant A power n minus one होता है। कैसे होता है इसको देख लीजिए। अभी आप एडज्वाइंट ए का फार्मूला पढ़े थे या पूरा लिख दे रहे हैं, ए इंटू एडज्वाइंट ए का फार्मूला पढ़े थे, डिटर्मिनेंट ए और एन आर्डर का है तो I N ऐसे पढ़े थे। तो एडज्वाइंट ए इक्वल क्या हो जाएगा, ये ए राइट में जाके ऐसे भाग दे देगा। और अब दोनों साइड का डिटर्मिनेंट ज्ञात करना है, तो एडज्वाइंट ए का डिटर्मिनेंट कैसे ज्ञात करेंगे, इसके लिए ये पूरा डिटर्मिनेंट किस प्रकार आएगा तो देखिए, एक एग्जाम्पल देखिए तो समझ में आएगा। जैसे थ्री और ए यदि टू आर्डर का कोई मैट्रिक्स है A one two three four two order का है, तो थ्री ए क्या हो जाएगा, थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व ऐसे। मीन्स इस थ्री जो कोएफिशिएंट है सारे एलिमेंट में गुणा होगा क्योंकि ये मैट्रिक्स है। और अब थ्री ए का Determinants ज्ञात करना है तो ऐसे थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व का डिटर्मिनेंट मीन्स थ्री यहाँ से भी कॉमन होगा, यहाँ से भी कॉमन होगा, तो थ्री स्क्वायर कॉमन होगा, तब वन टू और थ्री फोर बनेगा। मीन्स यदि कोई कोएफिशिएंट गुणा कर रहा है तो फार्मूला इसको हम बताए थे कि ए यदि एन आर्डर का है और यदि लेमडा ए का Determinants ज्ञात कर रहे हैं तो lambda power n determinant A ऐसा आ जाता है यहाँ टू आर्डर से। तो सेम यही ये एन आर्डर का है, डिटर्मिनेंट ए कोई कोएफिशिएंट है इस मैट्रिक्स एन आर्डर के मैट्रिक्स के लिए, तो इसमें सारे एलिमेंट्स में गुणा करेगा और फिर डिटर्मिनेंट ज्ञात करेंगे। तो इसी फार्मूला से ये कोएफिशिएंट जो डिटर्मिनेंट है पावर एन हो जाएगा और ये I N का डिटर्मिनेंट हो गया और ये नीचे भी डिटर्मिनेंट ए है। I N का डिटर्मिनेंट वन होता है, मीन्स वन का इसमें गुणा कर देंगे और इस डिटर्मिनेंट ए वन पावर में है, ये एन पावर में है, तो determinant A power n minus one ये आए जाएगा एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट। तो ये याद रखेंगे। नेक्स्ट फार्मूला है ये दूसरा फार्मूला, यदि ए तथा बी समान क्रम के दो व्युत्क्रमणीय वर्ग आव्यूह हैं तो adjoint A B equal adjoint B into adjoint A, इसी कोई क्वेश्चन में प्रूफ कर देंगे हम। यदि ये एक व्युत्क्रमणीय वर्ग आव्यूह है तो ए का एडजॉइंट करके डैश करें या पहले ही डैश करके एडजॉइंट करें, सेम स्थिति होती है। और ये चौथा फार्मूला है, यदि ये एन क्रम का व्युत्क्रमणीय वर्ग आव्यूह है तो adjoint adjoint A means A के एडजॉइंट का एडजॉइंट ये आता है, सॉरी डिटर्मिनेंट नहीं, ए के एडजॉइंट का adjoint determinant A power n minus two और इंटू ए आता है। ये कैसे आ रहा है, तो अभी आप फार्मूला पढ़े थे एडजॉइंट के लिए कि एडजॉइंट ए इक्वल होता है determinant A into I N. A into adjoint A का ये फार्मूला है, ए इस साइड में आके ए तो ए हो गया। इसी से आप इसको मिला लीजिए तो एडजॉइंट एडजॉइंट ए इक्वल कैसे लिख रहे हैं हम, देखिए एडजॉइंट ए है तो डिटर्मिनेंट ए है, एडजॉइंट ए के प्लेस पर है तो डिटर्मिनेंट एडजॉइंट ए हो गया। ध्यान दीजिए ए डिटर्मिनेंट ए, यहाँ एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट हो गया। फिर I N है तो ये I N लिख लिए और नीचे ए है, एडजॉइंट मैट्रिक्स है, ये मैट्रिक्स नीचे लिख दिए तो एडजॉइंट ये मैट्रिक्स मीन्स एडजॉइंट ए आ गया। अब एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट अभी पढ़े थे फर्स्ट फार्मूला कि determinant A power n minus one ये होता है इसका, और ये मैट्रिक्स I N है। नीचे एडजॉइंट ए का यही फार्मूला यूज करें, डिटर्मिनेंट ए I N और भाई ए हो गया। और इस तरह ये I N से I N cancel, ए चला गया ऊपर और डिटर्मिनेंट ए डिटर्मिनेंट ए, ये पावर एन माइनस वन है, ये पावर वन है, मीन्स डिटर्मिनेंट ए का पावर एन माइनस टू, ये प्रूफ हो गया। तो ये चौथा फार्मूला याद रखेंगे, adjoint adjoint A equal determinant A power n minus two into A, यदि ए एन आर्डर का हो तो ये फार्मूला का यूज करके इसको प्रूफ कर दिए। और पांचवा फार्मूला इसी, चलिए इससे बता दे रहे हैं, इसी सेम इसका ये जो एडज्वाइंट एडज्वाइंट ए आ रहा है, इसी का डिटर्मिनेंट कैसे आएगा? तो एडज्वाइंट एडज्वाइंट ए का डिटर्मिनेंट, एडज्वाइंट एडज्वाइंट ए का फार्मूला अभी हम पढ़े हैं, determinant A power n minus two matrix A, और अब इसका डिटर्मिनेंट करना है तो ये जो कोएफिशिएंट है इसका गुणा हो जाएगा। मीन्स आप पढ़े थे अभी कि यदि लेमडा, ये फार्मूला अभी बताए हम कि यदि एन आर्डर का मैट्रिक्स है तो लेमडा ए का determinant lambda power n determinant A आ जाता है। तो इस तरह यदि ये एन आर्डर का मैट्रिक्स है तो lambda means determinant A power n minus two power n, तो इसका पावर एन हो गया और इनटू डिटर्मिनेंट ए इसका डिटर्मिनेंट। फिर से देख लीजिए, लेमडा के स्थान पर ये हो गया determinant A power n minus two, तो लेमडा पावर एन मीन्स इसका पावर एन इस पावर पर गुणा हो गया एन का, और डिटर्मिनेंट ये, ये उतर गया। तो डिटर्मिनेंट ए डिटर्मिनेंट ए दोनों पावर का योग हो जाएगा गुणा में, तो determinant A power n square minus two n plus one means determinant A power n minus one का होल स्क्वायर। तो ये यदि एन आर्डर का मैट्रिक्स है तो ए के एडज्वाइंट के एडज्वाइंट का डिटर्मिनेंट, उसके डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स ए का determinant power n minus one का होल स्क्वायर, ये ऐसा होता है। तो यदि सारा फार्मूला सारा कंसेप्ट क्लियर हुआ हो तो शेयर करते रहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।